सभी को नमो बुद्धाय जय भीम। मैं निशा यु टीवी से आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम हैं राजीव चौक सीपी में। आज हमें केपी चौधरी के साथ हम जानना चाहेंगे सर संजली को, जो आगरा की लड़की थी संजली, स्कूल से आ रही थी। आते वक्त दो लड़कों ने उसे साइकिल से टक्कर मारी और पेट्रोल डाल के उस लड़की को आग लगा दिया। क्या हमारे समाज में ऐसी महिला सुरक्षित रहेंगी?
देखिए, सबसे पहले तो संजली है कि जो ये हत्या की गई है, उससे ज़िंदा जलाया गया है। ये भारत के संविधान और भारत जैसे जो देश जिसको हम के एक बहुत ही हमारे लोग कहते हैं कि सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, ऐसे देश के अंदर हमारे समाज की बेटियाँ, हमारे समाज की बहुएँ पूरी तरीके से सुरक्षित हैं।
जी।
और जिस तरीके से इस हमारे समाज की बेटी संजली को जलाया गया है, निश्चित रूप से ये बहुत ही दर्दनाक घटना है और इसकी जितनी भी निंदा की जानी चाहिए उतनी कम है। लेकिन भारत की सरकार और उत्तर प्रदेश सरकार को समय समय पर हमारे आंदोलन के माध्यम से हमारे समाज के लोगों ने ये बताने की कोशिश की है कि हमारी बेटियों के साथ बलात्कार होता है, हमारी बेटियों के साथ बलात्कार करके उन्हीं की चुन्नी से उनका गला घोट दिया जाता है और उन्हीं की चुन्नी से उनको पेड़ पर लटका करके सुसाइड केस करके उस केस को बंद कर दिया जाता है। अगर भारत की सरकार ने समय रहते हुए ऐसी घटनाओं को रोकने के लिए संज्ञान लिया होता तो आज संजली के साथ ये दुर्घटना नहीं होती, निश्चित रूप से संजली को बचाया जा सकता था। दरिंदों ने जिस तरीके से बच्ची को टक्कर मारी और वो नीचे गिरी, उसके ऊपर तेल डाल करके, पेट्रोल डाल करके जिस तरीके से आग लगाई, इससे पता लगता है कि भारत के अंदर कानून व्यवस्था की धज्जियाँ किस हद तक उड़ाई जा रही हैं <clears throat> और सरकार किस तरीके से जो आतंकवादी हैं, जो लोग इस टाइप की गतिविधियों में लिप्त हैं, जो ऐसे मतलब गुंडा तत्व हैं, उनके प्रति सरकार की जो उदासीनता वो इस घटना से साफ मतलब सिद्ध होती है कि सरकार पूरी तरीके से उदासीन है, सरकार अपनी जिम्मेदारी का निर्वहन नहीं कर रही है। मैं आपके टीवी चैनल के माध्यम से उत्तर प्रदेश की सरकार, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री आदित्यनाथ योगी जी से निवेदन करूंगा, अनुरोध करूंगा, मांग करूंगा और अपना गुस्सा भी जाहिर करूंगा कि अगर आप चीफ मिनिस्टर हैं, आप देखिए कि आपके राज्य में हमारे समाज की बेटियों की जो दुर्दशा, काश आज मायावती इस प्रांत की मुख्यमंत्री होती तो कोई दरिंदा ऐसी हिम्मत नहीं कर सकता था। मैं अपने समाज को आगाह करना चाहता हूँ कि ये हम कीमत चुका रहे हैं इस बात की कि हम लोगों ने जो पिछले दिनों गलती की है और बहन मायावती को जो मौका हम दे सकते थे और मौका देने में हम लोग चूक गए हैं, तो मैं चाहूँगा समाज को आज सीख लेनी चाहिए और आने वाले समय में इकट्ठे होकर के बहन मायावती की ताजपोशी के लिए सारे समाज को आगे आना चाहिए। भारत के शासन अध्यक्ष की कुर्सी पर बहन मायावती को बैठा करके अपने समाज की बहू और बेटियों को आपको सुरक्षित करने की एक पहल करनी चाहिए। साथ साथ मैं ये भी कहूँगा कि ये जो हत्या की गई है। इस हत्या की जितनी भी निंदा की जाए उतनी कम है। हम सरकार से कहेंगे कि हत्यारों को तुरंत पकड़ा जाए, उन लोगों को तुरंत पकड़ करके उनके खिलाफ कानून के दायरे में जो भी प्रावधान है उनको हत्या के आरोप में उनको सजाए मौत दी जाए। जिस तरीके से एक ब्राह्मण समाज की बेटी जो दिल्ली के अंदर इसके साथ इस ऐसी घटना हुई, उसके लिए पूरा विश्व हिल गया था, पूरा विश्व इकट्ठा हुआ है और उसने अपना उस लड़की की जब हत्या की गई उसके बाद में जिस तरीके से पूरे देश ने उसको अपना प्यार दिया, दुलार दिया, अपना समर्थन दिया, तीस अप्रैल को, सॉरी तीस दिसंबर को जो हमारी उसकी मौसी है उसने एक आह्वान किया है कि तीस दिसंबर को प्रातः दस बजे जंतर मंतर पर उस बिटिया को श्रद्धांजलि देने के लिए देश के कोने कोने से हम सबको वहाँ इकट्ठा होना है। तो मेरी भी अपील है कि सभी संगठनों के जो नेता हैं, सभी संगठनों के जो अभिनेता हैं, जो सामाजिक कार्यकर्ता हैं, जो अपने आप को बाबा साहब अंबेडकर का सिपाही मानते हैं, जो भगवान बुद्ध के मानने वाले हैं, जो भारत के संविधान में विश्वास करते हैं, जो अपने देश में अपनी बेटियों को सुरक्षित रखने की सोच रखते हैं, मेरा सभी से आह्वान है कि आप लोग 30 दिसंबर को प्रातः 10 बजे जंतर मंतर पर इकट्ठे होकर के अपनी श्रद्धांजलि उस बिटिया को दें, सरकार को एक मैसेज दें जिससे कि आने वाले समय में कोई दूसरी संजलि को इस टाइप की कोई दर्दनाक मौत का हादसे से ना गुजरना पड़े, कोई दुस्साहस ना कर सके कि हमारी किसी बेटी पर इस टाइप का हादसा वो कर सके।
सर, आपको क्या लगता है जो संजली को जलाया गया था वो एक साजिश थी? क्योंकि उसके बाद उसके चचेरे भाई को भी पीड़ित किया था बहुत पुलिस स्टेशन में बुला के, तो उसने भी जहर खा के सुसाइड कर लिया। आपको क्या लगता है इस बारे में?
देखिए, ये तो एक बहुत ही, जैसा आपने कहा कि बहुत ही सुनिश्चित तरीके से उस लड़की की हत्या की गई है और पुलिस ने जो अक्सर पुलिस करती है कई केसेज में पहले भी, आ, मेरे पास में एक गांव है शाने के पास में पहले भी एक लड़की बरसीम काट रही थी, उस लड़की को दो लड़के सामान्य जाति के खे, उसके ईख के खेत में ले गए, उस लड़के के साथ रेप किया, रेप करके उस लड़की की हत्या कर दी उसी दराती से, और उस लड़की के चचेरे भाई को पुलिस ने पकड़ करके जेल में बंद कर दिया कि इसने इसकी हत्या की है। सेम कहानी इस केस के अंदर करने की कोशिश की गई, उस लड़की के हत्या के आरोप में उसी के चचेरे भाई को आरोपित किया गया और उसको टॉर्चर किया गया। टॉर्चर के बाद में जब वो सहन नहीं कर पाया और उसने अपनी आत्महत्या जीवन लीला को समाप्त कर लिया। तो इससे दो इसमें बड़े संदेश बड़े साफ जा रहे हैं कि हर कीमत पर, यानी कि चाहे तरबूजे पर छुरी गिरे, छुरी पर तरबूजा गिरे, दोनों स्थितियों में नुकसान तरबूजे का होना है। यानी हमारे समाज की बेटी की हत्या कर दी गई और हमारी समाज की बेटी के भाई को उसमें आरोपित पुलिस ने किया है। पुलिस अधिकारियों पर मुकदमा दर्ज होना चाहिए, उनको जेल भेजने का काम होना चाहिए। और मैं तो कहूँगा कि ऐसे पुलिस अधिकारियों को तत्काल प्रभाव से नौकरी से तुरंत निलंबित करके, उनको नौकरी से निकाल करके उनके खिलाफ वो ऐसी सख्त से सख्त कार्रवाई हो, उन्हें हत्या का आरोपित 302 में आरोपित करके उन लोगों को तुरंत जेल भेजा जाए।
सर, भारत में ही ऐसा क्यों होता है कि लड़कियों को जला दिया जाता है, काट दिया जाता है, उनका रेप होता है? और भी कंट्री है वहाँ पे तो कभी ऐसा नहीं सुना। आप न्यूयॉर्क गए हैं, कनाडा गए हैं, वहाँ पे कभी ऐसी कोई घटना हुई?
देखिए, मैं ये सवाल मुझसे अभी कनाडा यात्रा के दौरान भी पूछा गया और मैंने उनको यही कहा कि यहाँ कानून सबके लिए बराबर है, जहाँ कोई भेदभाव नहीं है, यहाँ कोई जातिवाद नहीं है। यहाँ अगर कानून किसी प्रधानमंत्री पर वही कानून काम करता है और आम आदमी वही कानून काम, सबको समानता के अवसर हैं, सबको आगे बढ़ने के अवसर हैं, वहाँ पर भेदभाव नहीं है। यहाँ की जो भारत की सबसे बड़ी, जो मैं कहूँगा कि आ, ये त्रासदी कहेंगे इस चीज़ को कि यहाँ हर चीज़ भारत की जो भी निर्णय है, जो भी <clears throat> भारत का जो भी फैसला है वो जातिवाद पर आकर टिकता है। किस जाति का अधिकारी है जो आदमी कुर्सी पर बैठा है, किस जाति का आदमी इसके जायजती हुई है, किस जाति का जज है जो फैसला दे रहा है, किस जाति के लोगों के लिए फैसला देना है, ये सारी चीज़ें इस देश के अंदर जाति के आधार पर तय हो रही हैं। और यही एक मुख्य कारण है कि भारत जैसा जो देश था आज एक एक इतने घाटे में चला गया है, इतने नुकसान में चला गया है कि किन्हीं दो व्यक्तियों के बीच विश्वास का दायरा पूरी तरह खत्म हो चुका है। कोई दो व्यक्ति एक साथ दिखाई नहीं दे रहे हैं, कोई दो जाति एक साथ बैठने को तैयार नहीं है, कोई दो धर्म एक साथ एक दूसरे को सपोर्ट करने को तैयार नहीं है। इतना अलगाववाद देश के अंदर आने वाले समय मेरा मानना है कि राष्ट्र के लिए, भारत राष्ट्र के लिए ये जो भावना भारत के अंदर पैदा हुई है, और भारत के बारे में ये और कहूँगा कि राष्ट्र की जो मूल भावना है वो लगभग लगभग लोगों में मर चुकी है। हर आदमी अपने लिए सोच रहा है और ऐसी स्थिति में अगर भारत राष्ट्र के चहुमुखी विकास की हम बात करें, भारत राष्ट्र के सर्वोगीन, सर्व, सर्वांगीण विकास की अगर बात करते हैं, तो मुझे लगता है कि आने वाला समय भारत के लिए बहुत ही चुनौती भरा समय होगा, जबकि एक आदमी, एक भाई दूसरे भाई पर विश्वास नहीं करेगा, एक बहन अपने भाई पर विश्वास नहीं करेगी, एक बिरादरी का आदमी दूसरी बिरादरी पर विश्वास नहीं करेगा, एक धर्म का आदमी दूसरे धर्म के आदमी विश्वास नहीं करेगा। तो मुझे लगता है कि ऐसा अगर आने वाले समय में जैसा प्रतीत होता दिख रहा है तो देश के अंदर अराजकता होने, फैलने की संभावना मुझे बहुत ज़्यादा नजर आ रही है। मैं भारत के शासकों से निवेदन करूंगा कि वो भारत के संविधान को सर्वोपरि मानते हुए, भारत के संविधान को आधार मानते हुए, जातिगत भावना से ऊपर उठ करके अगर भारत के राष्ट्र के विकास की आने वाले समय में बात करेंगे तो मुझे लगता है इस चुनौती को काबू में किया जा सकता है। अन्यथा आने वाला समय भारत जैसे राष्ट्र के लिए मुझे लगता है बहुत चुनौती भरा समय होगा।
सर, जैसा कि लड़कियाँ जो सुरक्षित होती है घर में होती है, घर के बाद माँ बाप भेजते हैं स्कूल में कि स्कूल में भी लड़कियाँ सुरक्षित रहे, लेकिन स्कूलों में भी ज़्यादातर ऐसे ही अत्याचार होते हैं लड़कियों पे, बाहर भी होते हैं, तो लड़कियाँ तो कहीं भी सुरक्षित नहीं हैं। इस पे क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मैं तो ये कहूँगा लड़कियाँ सुरक्षित नहीं हैं, महिलाएं सुरक्षित नहीं हैं, मैं तो कहूँगा देश का कोई नागरिक सुरक्षित मुझे तो नज़र आता नहीं है। अगर सुबह कोई आदमी घर से निकलता है और शाम को अपने घर में वापस आता है तो ये उसकी इंडिविजुअल व्यक्तिगत उपलब्धि में मानता हूँ। सरकार की जो जिम्मेदारी है, अब देखिए सांस लेने में तकलीफ हो रही है, अभी एडवाइजरी जारी की गई है, सुबह कहा गया है कि पाँच दिन तक घर से बाहर ना निकलें। बाहर निकलने में सांस के जो को जिनके लंग्स में इन्फेक्शन है, जो लोग सांस के मरीज हैं, फेफड़ों के मरीज हैं, वो पाँच दिन के, अब क्या सरकार की जिम्मेदारी है हमारी समझ में तो आता नहीं।
भाई आप आप क्या मतलब एक हवा एक हवा जो सांस लेने की चीज़ है, जो कि पूरी दुनिया में फ्री मिलती है, भारत के अंदर तो ऐसा वातावरण बन गया है कि सांस लेने के लिए जो हवा, जो कि पूरी दुनिया में हर व्यक्ति के लिए फ्री उपलब्ध है, मुझे लगता है कि आने वाले समय में सांस लेने के लिए भी परमिशन लेनी पड़ेगी। और जब ऐसा वातावरण राष्ट्र के अंदर बन जाए तो निश्चित रूप से मतलब ये मेरी राय में, मेरा ऐसा मानना है कि ये एक बहुत ही मतलब यह गंभीर विषय बनता जा रहा है और इसमें ना बेटियाँ सुरक्षित हैं, घर में सुरक्षित नहीं है, स्कूलों में सुरक्षित नहीं है, रास्तों में सुरक्षित नहीं है। आप स्कूलों की बात करिए, मैं तो कह रहा हूँ रास्ते में कोई चल रही वो लड़की सुरक्षित नहीं है, खेत में कोई चारा काट रही वो सुरक्षित नहीं है, अपने घर में बैठी हुई लड़की वो सुरक्षित नहीं है। सुरक्षा है कहाँ? और सुरक्षा देने वाले लोग जिनकी ज़िम्मेदारी सुरक्षा देने के लिए है वो हैं कहाँ? और ऐसा वातावरण अगर बनता है जो बना हुआ दिखाई दे रहा है तो निश्चित रूप से ये किसी राष्ट्र के लिए आने वाले समय में एक बहुत बड़ी चुनौती है और बहुत बड़ी एक मतलब ये समझे मैं कहूँगा कि राष्ट्र को एक अंधेरे में ले जाने की कोशिश हो रही है।
सर, ये राजनीति अगर ठीक हो जाए तो हमारी बहन बेटियाँ सुरक्षित रहेंगी?
देखिए, जिस दिन राजनीतिक डिसीज़न राष्ट्र के हित में होने शुरू हो जाएँगे, जिस दिन राजनीतिक डिसीज़न राजनेता जिनकी ज़िम्मेदारी है देश को चलाने की, जिस दिन उनके निर्णय राष्ट्र के व्यापक हितों को ध्यान में रखकर जब वो शुरू कर देंगे डिसीज़न लेने, तो उनके परिणाम आम आदमी के हक में आने शुरू हो जाएँगे। जब तक ये डिसीज़न जाति के आधार पर, धर्म के आधार पर, राजनीति के आधार पर, ये ऐसे डिसीजन जो अब लिए जाते रहे हैं और अभी भी लिए जा रहे हैं, जब तक ये निर्णय इसी इसी दिशा में चलते रहेंगे तब तक देश अंधकार में निश्चित रूप से जाएगा, उसे डूबने से कोई नहीं बचा पाएगा। लेकिन अगर जैसा आपने कहा कि जो जिस जिन लोगों पर देश को चलाने की ज़िम्मेदारी है, जिन लोगों के हाथ में आम आदमी को सुरक्षा देने की ज़िम्मेदारी है, जिन लोगों पर भारत के संविधान को लागू करने की ज़िम्मेदारी है, जिस दिन वो अपनी ज़िम्मेदारी का निर्वहन ईमानदारी से शुरू कर देंगे, आने वाला दिन भारत के लिए एक जो सवेरा होगा वो एक सुखद सवेरा होगा, एक नया सवेरा होगा। भारत का प्रत्येक नागरिक सुरक्षित होगा, भारत की बेटियाँ सुरक्षित होंगी, भारत का हर आदमी अपने आप को सुरक्षित महसूस करेगा, गौरवान्वित महसूस करेगा और अच्छे एक अच्छे राष्ट्र के निर्माण में उसका अपना योगदान भी हम देख पाएँगे।
सर, संजली को अभी तक न्याय नहीं मिला, छः दिन हो गए, तो आप संजली को न्याय दिलाने के लिए क्या कुछ करेंगे?
देखिए, हमने जैसी हमारी जो हम अक्सर जो भी घटना इस देश में दुर्घटना जो भी होती है, हमारी जो जो ज़िम्मेदारी है हम उसको निभाने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो एक पत्र हमने उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर को महासंघ की तरफ से लिखा है। इसके अलावा 30 तारीख का जो ये प्रदर्शन अभी दिल्ली में हो रहा है, इसके अंदर मैं अभी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी मैंने जैसा बताया कि मैं अभी कनाडा से लौट करके आया हूँ और मैंने उनको कहा कि जिस दिन दिल्ली में प्रदर्शन होगा उस दिन पूरी दुनिया में प्रदर्शन होना चाहिए। तो मैं अपना कम्युनिकेशन पूरी वर्ल्ड के लोगों को जारी करूँगा। तीस तारीख को जो संजली की मौसी इस कार्यक्रम को कर रही हैं, हालाँकि वो उस दिन आई थी यहाँ पर हमारे यहीं उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, लेकिन उस दिन मैं बम्बई में एक मीटिंग के लिए गया हुआ था तो मेरी उस दिन भेंट नहीं हो पाई। मैं उनसे टेलीफोन पर बात करके अगर 30 तारीख का जैसा अभी बताया आपके माध्यम से मुझे पता लगा कि 30 तारीख को प्रदर्शन यहाँ होगा, तो 30 तारीख को जिस दिन यहाँ प्रदर्शन जंतर मंतर पर होगा, उसी दिन पूरे वर्ल्ड के अंदर हम संजली को न्याय दिलाने के लिए पूरे देश के जो हमारे संगठन उनको हम कहेंगे कि आप भी प्रदर्शन करें। प्रदर्शन का वीडियो यहाँ बनाकर भेजें भारत के प्रधानमंत्री जी को, प्रधानमंत्री जी को चिट्ठी भेजें और हम लोग भी इस आंदोलन का हिस्सा हैं इकाई के रूप में। और मेरा निवेदन है, एक बार पुनः मैं निवेदन करना चाहता हूं कि जो भी अम्बेडकरवादी हैं, जो भी संगठन चला रहे लोग हैं, जो भी भगवान बुद्ध के अनुयायी इस देश में रह रहे हैं, जो भी संविधान को मानने वाले लोग रह रहे हैं, सभी लोग अपना बैनर लेकर आएं, अपना बैनर बिल्कुल ना छोड़ें। दस आदमी, पांच आदमी, पच्चीस आदमी, पचास आदमी, जिसकी जितनी क्षमता है सब लोग आएं। और बिना नेतृत्व के जो दो अप्रैल का आंदोलन इस भारत के अंदर एक नया इतिहास बना करके आया है, मैं चाहता हूं कि तीस दिसंबर को एक दोबारा का इतिहास बनना चाहिए और भारत की सरकार को एक हमको एक हमको एक सबक देना है कि साहब अगर हमारी बेटियों के साथ में ऐसा आगे हुआ तो अब वो नहीं, नहीं अब हम बर्दाश्त करेंगे, नहीं बर्दाश्त करेंगे, नहीं बर्दाश्त करेंगे। और सारे लोगों को आना है। मेरा निवेदन यह है कि आप कोई ना छोटा है ना कोई बड़ा है, हम सब बराबर हैं। संजली को न्याय देने के लिए हमको आना है। बैनर का सवाल नहीं होना चाहिए, बड़े छोटे का सवाल नहीं होना चाहिए। सबको अपनी अपनी क्षमता के हिसाब से जंतर मंतर पर 30 दिसंबर को 10 बजे हर हालत में आना है। अपनी संजली को अपनी श्रद्धांजलि देनी है और अपनी दूसरी जो संजली आज जिंदा है उनको जलने से बचाना है, उनको जीवन देना है, क्योंकि उनको बचाने की जिम्मेदारी सरकार अगर निर्वहन नहीं कर रही है तो एटलीस्ट समाज को पहल करनी चाहिए और समाज को आगे आकर के अपनी और जो बेटियां संजली जिंदा बची है उनको बचाने की पहल करनी चाहिए।
केपी चौधरी सर ने कह दिया कि तीस तारीख को हम सब मिल रहे हैं और आगे भी जो हम अपनी बहन बेटियों को बचा सकते हैं तो सभी जंतर मंतर पर ज़्यादा से ज़्यादा आएँ और संजली के लिए और जितने भी महिला हैं जो आप सुरक्षित नहीं हैं उन सब के लिए आप यहाँ पर आके धरना प्रदर्शन करें। जय भीम, नमो बुद्धाय। हर बड़ी खबर को सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी का बटन दबाइए।